सूरजपुर में हेड कांस्टेबल की पत्नी और बेटे की मर्डर से गुस्साए लोगों ने आरोपी के घर में फूंक डाला है। इस दौरान लोगों ने थाने का भी घेराव किया और आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग की है।
आसमान को छूता ये काला धुआं गुस्से की आग है। सूरजपुर में हेड कांस्टेबल की पत्नी और बेटी की हत्या के आरोपी के घर को गुस्साई भीड़ ने फूंक दिया। साथ ही आरोपी के चाचा के कबाड़ गोदाम में आग भी लगा दी, जिससे गोदाम में रखे सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। हेड कांस्टेबल तालिब शेख की पत्नी और बेटी की हत्या मामले में सूरजपुर की जनता सड़क पर उतर आई। गुस्साए लोगों ने नगर बंद का ऐलान कर दिया और साथ ही लोगों ने आरोपी कुलदीप साहू के घर पर धावा बोल दिया और आरोपी के घर को आग के हवाले कर दिया। गुस्साई भीड़ ने सूरजपुर थाने का घेराव किया। इसी थाने में पुलिसकर्मियों ने आरोपी कुलदीप साहू के परिजनों को बैठाया हुआ था। इस बीच मौके पर पहुंचे SDM को गुस्साई भीड़ ने घेर लिया। SDM ने मौके से भागने की कोशिश की, लेकिन भीड़ ने उन्हें घेरकर जमकर पीटा। हेड कांस्टेबल तालिब शेख की पत्नी और बेटी की हत्या कर दी गई थी। आरोप कुलदीप साहू नाम के शख्स पर लगा। जानकारी के मुताबिक तालिब की पत्नी और बेटी के शव घर से करीब पांच किलोमीटर दूर खेत में मिले थे।
एक बड़ी अनहोनी की आशंका उसी समय से हो गया था। रात में जैसे ही मुझे सूचना मिली, मैं भी घटना स्थल जाके सारी चीज़ों को देखा, रात भर घेराबंदी किया सारी चीज़ें और कुछ संदेही गाड़ियों को हमने पीछा करके दौड़ा के उसको पकड़ा भी, जिसपे आ, उस पे हम उसमें ब्लड स्टेन लगे हुए हैं और उसके आधार पर जो संदेही जो कुलदीप साहू जो निगरानी बदमाश है आ, उसके द्वारा एक घटना कारित की जानकारी प्राप्त हुई है। सुबह हमको पता चला कि ग्राम पीढ़ा जो सूरजपुर से चार किलोमीटर के दूर है आउटर में, उनकी डेड बॉडी को यहाँ पर फेंक के आरोपी यहाँ से फरार हो गया। अलग अलग हम पूरे जिले भर में टीम बनाए हैं और हमारी टीम अलग अलग जगह पे रवाना हुई है। जहाँ कहीं भी होगा हम उसको निकालेंगे। क्योंकि ये पुलिस परिवार के ऊपर हमला है और ये इस तरीके के मतलब ऐसी आतंकी गतिविधियाँ पुलिस किसी भी ढंग से बर्दाश्त नहीं करेगी।
दरअसल दुर्गा विसर्जन से लौट रहे आरक्षक घनश्याम सेनवानी का विवाद कुलदीप साहू से बिरयानी सेंटर के पास हुआ था। इस दौरान कुलदीप ने आरक्षक घनश्याम सोनवानी पर खौलता हुआ तेल डाल दिया। आरक्षक के झुलस जाने के बाद अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में उसे भर्ती कराया गया। घटना के बाद पुलिस की टीम कुलदीप साहू की खोजबीन में जुटी थी, जिसमें हेड कांस्टेबल तालिब शेख भी शामिल थे। तालिब शेख ने रात को कुलदीप साहू को पकड़ने की कोशिश की तो उसने तालिब शेख पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। आशंका है कि कुलदीप साहू इसके बाद तालिब शेख के घर पहुंचा और उसने हेड कांस्टेबल की पत्नी और बेटी की हत्या कर दी।
सूरजपुर में हेड कांस्टेबल की पत्नी और बच्चे के मर्डर के बाद surajpur की पब्लिक देख रहे हैं कि जन आक्रोश यहाँ पर फैला हुआ है, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि सूरजपुर जो कोतवाली थाना है उसका घेराव कर दिया गया है। लगभग चार घंटे से यहाँ पर जो पब्लिक है काफी आक्रोशित दिखाई दे रही है। वहीं जो आरोपी कुलदीप साहू है उसके घर को भी काफी तोड़फोड़ किया गया, वहीं पे उसके घर में आगजनी भी की गई है। ऐसे में जो पब्लिक है ये मांग कर रहे हैं कि आरोपी की जल्द गिरफ्तारी हुई हो, वहीं उसके जो अवैध निर्माण है उस पर कार्रवाई की भी मांग कर रहे हैं। जो जो गुस्साई पब्लिक है उनसे भी हम जानते हैं कि क्या किस तरह की मांगे हैं उनकी। जी, क्या मांगे हैं आप लोगों की?
उनसे मांगे तो हैं, उनको तुरंत न्याय चाहिए, उनको अरेस्ट किया जाए सबसे पहली बात। और दूसरी बात कि वो जिला बदर होने के बावजूद इस जिले में कैसे थे? कानून का अगर समर्थन नहीं था तो जिला में कैसे आ सकता है जिला बदर आदमी? नहीं, क्या मांगे हैं आप बताइए।
क्या मांगे मांग क्या है आप लोग?
मांग हमारा ये है कि अगर शासन हम लोग को साथ नहीं देगा तो हम लोग खुद पब्लिक अपना उचित कदम उठाएंगे।
बिल्कुल उठाएंगे। दे, देख सकते हैं कि पब्लिक कितना आक्रोशित है। ये कह रही है कि अगर शासन अगर कार्रवाई नहीं करता है तो पब्लिक खुद सड़कों पे आके आक्रोशित होकर पब्लिक खुद कार्रवाई करने को मजबूर हो जाएगी। ऐसे में पुलिस के लिए दोहरी चुनौती ये है कि एक तरफ आरोपी को पकड़ना है, वहीं उसके घर को सेव करते हुए जो आरोपी जो पब्लिक है उसके गुस्से को भी शांत करना एक पुलिस के लिए बड़ी चुनौती दिखाई दे रही है।
पुलिस पुलिस की टीमें लगातार आरोपी की आरोपी की पतासाजी में छापेमारी कर रही है और हम शीघ्र ही आरोपी को गिरफ्तार करने में सफल होंगे। जितनी भी जितना भी आवश्यक बल होगा हम लगाएंगे और आरोपी को गिरफ्तार करेंगे। आदतन आरोपी था, बहुत ही कुख्यात आरोपी था, लगातार पुलिस द्वारा उसके विरुद्ध कार्यवाही भी की गई है और आगे इस पर इस प्रकार की घटना की पुनरावृत्ति न हो, इस प्रकार के संपूर्ण कदम लिए जाएंगे।
घटना के विरोध में आक्रोशित लोगों ने कुलदीप साहू के घर और गोदाम के बाहर खड़ी गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। शहर बंद कराकर सूरजपुर थाने का घेराव किया। तनाव की स्थिति को देखते हुए शहर में पुलिस बल को तैनात किया गया। फिलहाल आरोपी कुलदीप साहू पुलिस की गिरफ्त से बाहर है, जिसकी तलाश में पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है। NDTV के लिए सूरजपुर से इमाम हसन की रिपोर्ट।